हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए को यहां रास्ते में चलते चलते आपको कोई बटन पड़ा हुआ मिल जाये तो यह आपको किसी नए मित्र इस अज़ा आज कि की संपूरता का परतीक होता है यदि ग्रैणी के पास चाबियों का कोई ऐसा गुच्चा है जिसे बार बार साफ करने के बाद भी जंग लग जाये तो यह अच्छा सकुन होता है इसका मतलब है कि घर का कोई रिष्टेदार आपको कुछ धन देना चाहता है चाबियों को बच्चे के तकिये के नीचे रखना भी अच्छा होता है यदि रूई का टुगड़ा किसी व्यक्ति के कपड़ों पर चिपका मिले तो यह सुब माना जाता है यह किसी सुब समचार मिलने का संकेत होता है कोई प्रिय व्यक्ति भी आ सकता है कहा जाता है कि रूई का यह टुकड़ा व्यक्ति को किसी एक अक्षर के रूप में नजर आता है यह अक्षर उज व्यक्ति के नाम का परतम अक्षर होता है जहां सो उज व्यक्ति के लिए सुप संदिज या पत्र आ रहा होता है तो दोस्तो हमें उव्मीद है कि आज की वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी यदि आज की वीडियो आपको पसंद आये तो आप इसको अधिक सदिक लाइक और शेर करना न भूले और इसी तरह की वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद